हेलो दोस्तों, एमपी में आज चौथे चरण का मतदान हो रहा है और प्रदेश में इस अंतिम चरण के साथ ही मतदान समाप्त हो जाएगा। सीएम मोहन यादव ने भी आज मतदान और प्रदेशवासियों से भी वोट देने की अपील की है। एक्स पर उन्होंने लिखा कि लोकसभा चुनाव के चौथे चरण में आज उज्जैन लोकसभा में मैंने मतदान कर अपना कर्तव्य निभाया। आज लोकसभा चुनाव 2024 के अंतर्गत चौथे चरण व मध्य प्रदेश में अंतिम चरण का मतदान हो रहा है। मध्य प्रदेश के लोकसभा क्षेत्रों देवास, उज्जैन, मंदसौर, रतलाम, धार, इंदौर, खरगोन और खंडवा के सम्मानित मतदाताओं से विनम्र निवेदन है कि अपने मताधिकार का उपयोग अवश्य करें, जिससे शत प्रतिशत मतदान सुनिश्चित किया जा सके। आपका एक वोट ही लोकतंत्र की गहरी जड़ों को सशक्त बना सकता है और देश को उज्जवल भविष्य दे सकता है। मेरा सभी से आग्रह है कि आप भी मजबूत लोकतंत्र के लिए अपने मताधिकार का प्रयोग अवश्य करें। उन्होंने मतदान से पहले अपने पिताजी का आशीर्वाद लिया और वोट देने के बाद विश्वास जताया कि BJP प्रदेश में सभी 29 सीटें जीतेगी। बता दें कि आज मालवा और निमाड़ अंचल की 8 सीटों पर मतदान हो रहा है। मैदान में 72 प्रत्याशी हैं, जिनके भाग्य का फैसला जनता करेगी।